Jaipur ग्रेटर नगर निगम में ट्रेड लाइसेंस के आदेश पर सरकार ने रोक लगा दी। सीएम गहलोत के निर्देश के बाद UDH मंत्री शांति धारीवाल ने रोक लगाई है। आपको बता दें कि लंबे समय से व्यापारी विरोध कर रहे थे। शुक्रवार को व्यापारियों ने UDH मंत्री से मुलाकात की थी। तो ट्रेड लाइसेंस को पर रोक लगा दी है। आपको बता दें कि व्यापारियों ने विरोध जताते हुए UDH मंत्री शांति धारीवाल से मुलाकात की थी। मुलाकात के बाद मंत्री ने रोक लगाई। Rajasthan इंटेलिजेंस ने कार्रवाई करते हुए जासूसी के आरोप में रेलवे डाक सेवा Jaipur के एमडीएच कर्मचारी को गिरफ्तार कर लिया। बताया जा रहा है कि पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी की महिला एजेंट ने एमटीएस कर्मचारी भरत को हनी ट्रैप में फंसाया था। इसके बाद सेना की गोपनीय दस्तावेज की फोटो खींचकर आरोपी महिला को व्हाट्सएप किया करता था। शक होने पर मिलिट्री इंटेलिजेंस दक्षिणी कमान नजर रख रहा था। जासूसी के आरोप में भरत बावरी को गिरफ्तार कर उससे पूछताछ की जा रही है। वहीं पूछताछ में कई सनसनीखेज खुलासे भी होने की उम्मीद है। तो आरोपी जो पाकिस्तान को खुफिया जानकारी भेजा करता था, जिसे पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। इसके साथ ही अब पुलिस आरोपी से पूछताछ कर रही है। इसके साथ ही ये भी उम्मीद जताई जा रही है कि कई बड़े खुलासे इस पूछताछ में हो सकते हैं। आपको बता दें कि महिला ने आरोपी को हनी ट्रैप मामले में फंसाया, जिसके बाद आरोपी सभी जानकारी उसे व्हाट्सएप के जरिए भेज दिया करता था। टीम को शक होने पर टीम ने पूरे मामले में जासूसी की, जिसके बाद मामला साफ हुआ।